हेलो गाइस, वेलकम है आप सबका। आज हम बात करेंगे इस सेशन में आपके यो यूनिट टू है customizing embedding multimedia components in web pages, इसके बारे में इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे और इसके Advantages और Disadvantages के बारे में बात करेंगे। तो बगैर लेट किए हम अपने चैप्टर में चलते हैं बुक के। ये आपका जो है इंट्रोडक्शन है, ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या-क्या हम इसमें सीख पाएँगे इस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद। तो यूजुअली जो आपके पास हम हम यहाँ पर सीखेंगे कि कंसेप्ट क्या है हमारे पास, डेफिनेशन क्या है Multimedia की, और कहाँ पर हम उसको कैसे जो है इम्प्लीमेंट करेंगे उसको देखेंगे, हम कैसे डिफाइन करेंगे इमेजेस, वीडियो, फ्लैश को, फ्लैश फाइल्स को आपकी Web Pages के अंदर। तो यही सब देखने वाले हैं हम। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन आता है व्हाट इज Multimedia. सबसे पहले जब दिमाग में क्वेश्चन आता है Multimedia क्या है, तो बहुत सारी चीजें जो है हमारे दिमाग में घूमती हैं। हमारे आसपास जितनी भी चीजें हम देख रहे हैं वो सब कहीं ना कहीं Multimedia के उसके अंदर कह सकते हैं कि एम्बेड हो चुका है, अप्लाई हो चुका है। हमारे फोन्स हों, हमारे जो वीडियो गेम्स हैं, हमारी वेबसाइट्स हैं, इसके अलावा हम बैंक्स वगैरह, एटीएम्स वगैरह में जाते हैं और आपके रिटेल कियोस्क वगैरह में जाते हैं, हर जगह कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में हमें Multimedia देखने को मिलता है। तो हर जगह Multimedia है, बट एग्जैक्टली इसको कैसे आप मतलब इससे बच नहीं सकते हैं, बट कैसे इसको आप डिफाइन करेंगे यहाँ पर वो बताया हुआ है कि Multimedia को डिफाइन कैसे करेंगे। देखो यहाँ पर Multimedia जो वर्ड है वो दो वर्ड से मिलके बना है, मल्टी एंड मीडिया। मल्टी का मतलब होता है मैनी, मीडिया का मतलब होता है मीडियम्स, यानी कि मल्टीपल मीडियम्स, यानी कोई भी इंफॉर्मेशन जो एक से ज्यादा मीडियम्स में हम किसी जगह ट्रांसफर करते हैं या स्टोर करते हैं तो उसे Multimedia बोलते हैं। यहाँ पर जो एक से ज्यादा फॉर्म्स हैं वो फॉर्म्स कौन सी हैं, जैसे टेक्स्ट हो गया, टेक्स्ट के बेस पे जैसे, जैसे आप ये देख पा रहे हैं ये टेक्स्ट है आपका, तो ये भी एक तरह का क्या है आपका मीडिया का फॉर्म है। इसके अलावा ऑडियो जो आप मेरी आवाज सुन रहे हैं, इसके अलावा ग्राफिक्स में आपकी बहुत सारी जो इमेजेस हैं अलग अलग तरह की वो आ जाती हैं, और इसके अलावा आपके एनिमेशंस आ जाते हैं, वीडियोस आ जाती हैं, और इंटरेक्टिव आपके कुछ और कह सकते हैं कि कंपोनेंट्स आते हैं, ये भी एक तरह से आपके वीडियो का ही पार्ट होते हैं कहीं ना कहीं। तो इसमें ये सब चीजें जो हैं ये सब कंबाइन करके Multimedia बनती हैं। तो कहीं पर अगर ये दो या दो से ज्यादा चीजें आपके पास हैं किसी भी इंफॉर्मेशन को जो आप रिसीव कर रहे हैं कहीं से, यानी कि वो Multimedia का फॉर्म है। जैसे हमने एग्जांपल लिया कि एटीएम्स में भी अगर हम जाते हैं तो वहां पर हमें ग्राफिक्स मिलते हैं देखने को, उसे यूज करने के लिए, तो वो भी Multimedia का एग्जाम्पल है। हम जो अपने गेम्स खेलते हैं वीडियो गेम्स, वो भी आपका Multimedia का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर जो हम बात डिस्कस करने वाले हैं वो हम आपके जो वेबसाइट्स हैं, जो आपकी Web Pages या वेबसाइट्स हैं, उनके अंदर आपका Multimedia कैसे यूज होता है इसके बारे में हम बात करेंगे इसमें। तो आपके पास जो ट्रेडिशनल आपकी स्टार्टिंग जब हुई थी Multimedia आपकी, ये कह सकते हैं वेबसाइट्स की, उसमें आपके जो है Multimedia सपोर्ट नहीं था। जब नाइनटीज नाइनटी वन में आपका जो first time web browser launch हुआ था तो वो टेक्स्ट बेस्ड ब्राउजर था, उसमें आपके इमेजेस को वो सपोर्ट नहीं करता था। 93 के अंदर आपका जो है जो है ब्राउजर जो है आपका फर्स्ट टाइम इमेजेस सपोर्ट किए, तो उसमें भी छोटी छोटी इमेजेस थी जो सपोर्ट करते थे। फिर धीरे धीरे जो है उसमें दूसरे Multimedia कंपोनेंट्स आते चले गए। तो उनको बेसिकली यहाँ पर एक और टर्म यूज की गई है, कहते हैं रिच मीडिया हम यूज करते हैं इंटरेक्टिव Multimedia को। इंटरेक्टिव को अभी हम समझेंगे कि इंटरेक्टिव का मतलब यहाँ पर क्या होता है।
तो यहाँ पर सबसे पहले आपकी रिक्वायरमेंट बताई हुई है कि क्या है आपके इसके लिए तो एक नॉर्मल कंप्यूटर सिस्टम चाहिए और सिंपल हमें Web Pages जिसके अंदर सिंपल चला के देखेंगे हम और कोई एक्स्ट्रा सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए। सिंपल Web Pages दिए हुए हैं, इसमें से वेब ब्राउज़र आना चाहिए यहाँ पे, एक ब्राउज़र चाहिए हमें जिसके अंदर हम उसको अप्लाई कर कर देखेंगे। तो यहाँ पर एक बार दोबारा से बता रहा है कि आपका Multimedia क्या होता है। Multimedia comes in very different formats, different different formats हो सकते हैं। कुछ भी हमारे आसपास जो हमें नजर आ रहा है ये आपका Multimedia हो सकता है। इसमें कोई पिक्चर हो सकती है, इसमें कोई म्यूजिक या साउंड फाइल हो सकती है, कोई वीडियो हो सकती है, कोई रिकॉर्ड किसी तरह का हो सकता है, किसी तरह की कोई मूवी या फिल्म हो सकती है, एनिमेशन और बहुत बहुत सारी चीजें हैं जो Multimedia में आती हैं। हमारे आसपास जितनी भी चीजें हम आजकल देख रहे हैं, जो भी इंफॉर्मेशन हमें कहीं से रिसीव हो रही है वो किसी न किसी तरह का Multimedia का ही फॉर्म है। तो यहाँ पर उसने बात की हुई है कि modern web pages have often often embedded multimedia elements. जितने मॉडर्न वेब ब्राउजर्स हैं वो सब तरह के Multimedia फॉर्मेट्स को सपोर्ट करते हैं। नॉट सब तरह, ऑलमोस्ट सभी तरह के, बहुत, क्योंकि आज की डेट में Multimedia के जो फॉर्मेट्स हैं वो अनलिमिटेड हैं, अनलिमिटेड बहुत सारे हैं। तो ये आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते इतने सारे फॉर्मेट्स हैं। इनमें से कुछ हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर मेनली जो है वो साउंड और वीडियोज ही हैं जो Multimedia के मेन आपके कंपोनेंट्स हैं। इसके अलावा भी और भी हैं जो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर बता रहा है कि आपका जो वेब ब्राउजर्स हैं वो आपके एच टी एम या एच टी एम एल एक्सटेंशन को रिकॉग्नाइज करते हैं, जो आपकी Web Pages की कह सकते हैं एक्सटेंशन फाइल होती है, या आपने देखा हुआ भी है, आपने बनाया हुआ भी है इसको। तो यहाँ पर जो ब्राउजर्स हैं वो आपके एच टी एम एल फाइल को रीड करते हैं एंड वो उनको उनकी एक्सटेंशंस से पहचानते हैं। यहाँ ये कहना चाह रहा है that most common way to discover a file type is to look at the file extension. कौन सी फाइल किस तरह की है इसको रिकॉग्नाइज करने का सबसे आसान तरीका है उसकी एक्सटेंशन से। जो Web Pages हैं उनकी एक्सटेंशन एच टी एम या एच टी एम एल होती है। इसी तरीके से आपकी कुछ फाइल्स की एक्सटेंशन एक्स एम एल होती है। ये बेसिकली इंटरनेट पर या कह सकते हैं कि आपके पूरे कंप्यूटेशन के अंदर डेटा को स्टोर करने के लिए एक लैंग्वेज यूज की जाती है, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज बोलते हैं इसको, एक्स एम एल इसकी शॉर्ट फॉर्म है, एक्सटेंशन है। ऐसे ही आपकी सी एस एस फाइल्स होती हैं जो उनका एक्सटेंशन डॉट सी एस एस होता है, जो कास्केडिंग स्टाइल शीट्स हैं जो हमने इलेवंथ क्लास में देखी थी। इसके अलावा जो पिक्चर्स हैं उनकी एक्सटेंशन डॉट जी आई एफ हो सकती है, पी एन जी हो सकती है, जे पी जी हो सकती है, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स जो हमारे आसपास हम देखते हैं। तो कुछ यहाँ पर एक्सटेंशन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट हम देखने वाले हैं। यहाँ पर कुछ एक्सटेंशंस बताए हुए भी हैं Multimedia फाइल फॉर्मेट्स के, और हम इसको जो है नेक्स्ट सेशन में और ज़्यादा डेप्थ में देखने वाले हैं। तो फिलहाल यहाँ पर यही समझेंगे कि हमारे पास Multimedia फाइल्स की या किसी भी तरह की कंप्यूटर के अंदर जो फाइल्स होती हैं वो बहुत सारे अलग-अलग तरह की होती हैं। तो किस तरह की हमारी एग्जैक्टली वो फाइल है उसको समझने के लिए हम उसके एक्सटेंशंस को देखते हैं।
एक्सटेंशन से हम हम स्पेसिफाई कर सकते हैं कि वो फ़ाइल किस तरह की है। ना अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारे पास एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है Multimedia के। तो जैसे मैंने बताया कि मोसाइक वेब ब्राउज़र आपका 93 में आया था, जहाँ पर पहली बार जो है आपका Multimedia इमेजेस के फॉर्म में वहाँ पर इंट्रोड्यूस किया था। उसमें सिर्फ़ कुछ इमेजेस थी जो आप एम्बेड कर सकते थे, अपने वेबसाइट्स में लगा सकते थे। इससे ज़्यादा वो सपोर्ट नहीं करता था। फिर धीरे आपके धीरे धीरे आपकी फ्लैश आया तो फ्लैश फाइल्स आपके एम्बेड होने लगी, वीडियोस एम्बेड करने के तरीके आ गए, बट इतना आसान नहीं था जितना आज की डेट में है। हम यहाँ पर देखेंगे कि पहले कैसे आपका एम्बेड होता था और आज की डेट में हम कैसे वीडियोस वगैरह एम्बेड करते हैं अपनी वेबसाइट को लगाने के लिए। एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस देखने से पहले एक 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 व्यू ले लेते हैं एग्जैक्टली कैसी वेबसाइट्स आजकल हमारी नज़र आती हैं और पहले जो है वो किस तरह की वेबसाइट्स हुआ करती थी। तो एक बार ब्राउज़र पे चलते हैं। ये हमारे पास एक वेबसाइट है जो वर्चुअल डब जो एप्लीकेशन है उससे रिलेटेड किसी डेवलपर ने बनाई हुई है। तो अगर इसको ध्यान से देखेंगे इसमें कहीं भी टेक्स्ट के अलावा कोई और आपका वे नहीं है, सिंपल टेक्स्ट बेस्ड वेबसाइट है। तो ये आपकी क्या है, एक टेक्स्ट बेस्ड वेबसाइट है। इसमें आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, हर चीज़ आपको पढ़नी पड़ेगी जो आपको जानना है। तो थोड़ी सी बोरिंग हो सकती है ये आपके लिए, बट पहले जो वेबसाइट होती थी वो इसी ही तरह की होती थी। आज की डेट में हम अगर वेबसाइट्स की बात करें तो कुछ इस तरह की नज़र आती हैं। ये आपका पिनेकल का स्टूडियो प्रो आपका जो है ये भी एक तरह का सॉफ्टवेयर ही है। तो ये उसका एक तरह से कह लें कॉम्पिटिशन तो नहीं, बट हाँ अल्टरनेटिव है। इसकी वेबसाइट को अगर आप देखेंगे तो इसको ज़्यादा इंटरेक्टिव पाएँगे। यहाँ पर एक इंटरेक्टिव वर्ड का यूज़ किया गया था, उसे हम रेस्पॉन्सिव भी बोल देते हैं। जब हम कहीं पर माउस होवर करते हैं, कुछ रेस्पॉन्स हमें मिलता है, तो इस तरह की चीज़ों को हम जो है इंटरेक्टिव बोलते हैं, जहाँ पर हमें हम, हम कुछ एक्शन पर कुछ रिएक्शंस वगैरह मिलते हैं without going to any new further page. तो यहाँ पर हमारे पास मैं किसी दूसरे पेज पर क्लिक किए बगैर ही किसी वीडियो को भी प्ले कर सकता हूँ अपने वेब पेज के अंदर ही रहते हुए। तो ये बेसिकली मेरे पास एक एग्जांपल है मेरे Multimedia कह सकते हैं कि एम्बेड करने का या Multimedia अप्लाई करने का मेरे Web Pages में। तो ये मेरे पास एक Multimedia वाली वेबसाइट हो गई जो देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है, और एक दूसरी वेबसाइट थी जो बिल्कुल ही एक तरह से आउटडेटेड कह सकते हैं और या ओल्ड आपका जो जिस तरीके से पहले वेबसाइट्स बनती थी उस तरह की वेबसाइट है बेसिकली। तो ये मैंने आपको डिफरेंस दिखा दिया। वापस चलते हैं अपने बुक की तरफ। तो यहाँ पर हमारे पास एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताएँ क्या हैं इनके बेसिकली। तो जैसा सबसे पहले एडवांटेज बताया हुआ है इसका ग्रेट इमर्शन या इंप्रेशन। सबसे पहली बात जो है आपका Multimedia कंपोनेंट आते ही आपके क्या है, इंप्रेशन अच्छा पड़ता है, वो यूजर को अट्रैक्ट करती है, उससे आपके जो व्यूअर्स हैं वो बढ़ जाते हैं। एक बोरिंग सी वेबसाइट देख के आप हो सकता है उसकी डिटेल्स में ना जाए ना पढ़ें, बट अगर आपका वो आपका एक अट्रैक्टिव कंटेंट होगा तो आप उसको एक बार ज़रूर देखेंगे। आपका वो अलग अलग आपका डिस्क्राइब हो रहा होगा, उनके ऑफर्स क्या हैं, क्या क्या प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी है, तो आप उसको जल्दी से समझ पाएँगे और देख पाएँगे और आप इंटरेस्ट लेके उसको पूरी वेबसाइट को गो थ्रू करेंगे और समझना आसान हो जाता है। तो इससे क्या है, आपके जो व्यूअर्स हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं, अट्रैक्ट होते हैं बेसिकली। तो ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है आपका Multimedia एम्बेड करने का। तो दूसरा जो है इसके अंदर पॉइंट बताया हुआ है कि कैसे आप इसमें आप एसईओ को इनहेंस कर सकते हैं। ये पॉइंट थोड़ा सा डाइसी है, इसमें आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पर क्या बता रहा है ये, हम अगर वेबसाइट के अंदर Multimedia को यूज करते हैं तो उससे हमारी एसईओ पेज रैंकिंग इंक्रीज होती है। तो यहाँ पर समझना जरूरी है कि एसईओ क्या होता है, दैट इज डिफरेंट एस्पेक्ट, जो हमने एक वीडियो में अलग से जो है आपका एक्सप्लेन किया हुआ है, मैं उसका लिंक भी शेयर कर दूंगा ऊपर की तरफ और आप उसको जो है देख लेंगे एक बार एसईओ को पूरा ठीक से जानने के लिए। इसके अलावा जो है यहाँ पर सिंपल आप ये समझ सकते हैं पेज की रैंकिंग इंक्रीज होती है। तो अगर हमने उसको ठीक से ऑप्टिमाइज किया है, पेज के अंदर Multimedia भी लगाया है, ऑप्टिमाइज का मतलब यहाँ पर है कि मैं पेज के अंदर जो है वीडियो कंटेंट वगैरह भी लगा रहा हूँ और उनको ठीक से डिस्क्राइब भी कर रहा हूँ। यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखना है कि हमारे जो सर्च इंजन्स हैं वो ज्यादातर जो बने हैं वो किसी भी तरह के टेक्स्ट को रीड करने के लिए बने, किसी भी तरह का टेक्स्ट, वो टेक्स्ट तो रीड कर सकते हैं और उसको समझ सकते हैं कि उसके अंदर क्या ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, क्या उसका मीनिंग है, बट वो वीडियो को देखकर या वीडियो को रीड करके उसके अंदर एग्जैक्टली क्या कंपोनेंट्स हैं ये नहीं डिस्क्राइब कर सकते। तो उसके लिए अगर हमने मीटा टैग्स या डिस्क्रिप्शन जो है वो ठीक से अगर दी है तो उससे सर्च इंजन को समझने में भी आसानी रहती है और यूजर भी जब उस पर ज़्यादा देर तक रहता है, जो उस पर टाइम बिताता है, तो उससे भी आपकी वेबसाइट की जो है रैंकिंग इंक्रीज होती है। तो ये एग्जांपल बता रहा है कि 2010 में कोई सर्वे हुआ था, उसमें जो है ये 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 पाया गया था कि टेक्स्ट बेस्ड वेबसाइट की कंपैरिजन में जो आपकी Multimedia बेस्ड वेबसाइट है वो ज़्यादा आपकी जो है टॉप में आती है। तो बेसिकली जैसे यूजर बेस बढ़ेगा तो आपकी रैंकिंग भी इंक्रीज हो जाती है। बट इसमें मैंने कहा कि एक डाइस है, इसको हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे क्या है इसमें इसमें जो डाउट है एक। थर्ड पॉइंट है हमारे पास बेटर ब्रांडिंग का। एक कहावत है जो दिखता है वो बिकता है। तो जितना ज़्यादा आपका एक अच्छा दिखने वाली वेबसाइट होगी उसकी ऑटोमेटिकली ब्रांडिंग हो जाती है। जितना ज़्यादा आप उसका उसमें कह सकते हैं कि Multimedia का अच्छे से यूज़ करेंगे, आपका जो है व्यू उसका अच्छा आएगा और आपको उसमें ब्रांडिंग करने में भी हेल्प मिलेगी। आप जितने भी बड़े ब्रांड्स की वेबसाइट में जाएंगे आप देखेंगे उन्होंने बहुत पैसा खर्च किया हुआ है अपनी वेबसाइट्स के ऊपर, उसमें Multimedia कंपोनेंट्स अप्लाई करने पर, अपना अप्लाई करने के लिए उसको एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव व्यू देने के लिए। तो यहाँ पर ये तो हुआ Advantages. Disadvantages की अगर हम बात करें तो Disadvantages में सबसे पहला जो आपका यहाँ पर पॉइंट है वो है कि आपका एक पोटेंशियल डैमेज हो सकता है सर्च इंजन की रैंकिंग को। ऊपर बात कर रहे थे सर्च इंजन की रैंकिंग बढ़ती है, वो एडवांटेज है, और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डिसएडवांटेज की कि हमारे पास पेज रैंकिंग गिर भी सकती है अगर हमने उसको सही से ऑप्टिमाइज नहीं किया, जैसे मैंने बताया कि अगर आपने उसमें सिर्फ़ Multimedia को लगा दिया, कोई मैंने इमेज लगा दी, कोई मैंने ऑडियो ऐड कर दिया, मैंने कोई किसी तरह का एनिमेशन अप्लाई कर दिया, बट ये सब कंटेंट ब्राउज़र डायरेक्टली रीड नहीं कर सकता है। उसमें कुछ डिस्क्रिप्शंस भी होती हैं, कुछ ऐसे टैग्स होते हैं जहाँ पर हमें डिस्क्रिप्शन देनी होती है कि ये Multimedia जो भी कंटेंट मैंने ऐड किया है ये किस चीज़ के बारे में है, ताकि सर्च इंजन उसको उस डिस्क्रिप्शन के थ्रू रिकॉग्नाइज कर सके कि हाँ ये वीडियो जो है या ये आपकी इमेज जो है ये इस चीज़ के बारे में है। तो यहाँ पर अगर हम ठीक से सर्च इंजन आपकी ऑप्टिमाइजेशन नहीं करेंगे तो पेज की रैंकिंग गिर भी सकती है और अगर अच्छे से किया होगा तो वो बढ़ भी सकती है। तो दोनों ही पॉइंट ऑफ़ व्यू से आपका जो है एडवांटेज में भी आता है और ये डिसएडवांटेज में भी आता है, डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से इसको अप्लाई किया है। नेक्स्ट हमारे पास जो इसमें है तो आपका जो डिसएडवांटेज है वो है लोडिंग टाइम्स। हमारी जितनी भी ज़्यादातर आपकी जो Multimedia फाइल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी होती हैं। आज की डेट में हमारे पास इंटरनेट कनेक्शन काफ़ी बेटर हो गए हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता, बट हर यूज़र के पास जो है वो 4G और या ब्रॉडबैंड कनेक्शन नहीं होता है। तो कुछ यूज़र्स के लिए जहाँ पर इंटरनेट स्लो है थोड़ी दिक्कत हो सकती है आपकी वेबसाइट का जो पेज है वो लोड होने में। तो यहाँ पर एग्जांपल दे रहा है कि अगर आपकी वेबसाइट लोड होते हुए ये मैसेज आएगा प्लीज़ वेट लोडिंग, तो यूज़र हो सकता है बीच में से ही भाग जाए, आपका पूरी वेबसाइट का जो पेज है आपका वो खुलने का वेट भी ना करे। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि हमें स्टार्टिंग में जो है आपकी एक तरह से इस तरीके से अप्लाई करना है कि पहले आपकी लो जो आपकी इमेज है वो आ जाए और फिर धीरे धीरे वो आपकी हाई कॉन्ट्रास्ट इमेज या हाई रेजोल्यूशन इमेज भी आपकी वहाँ पर विजिबल हो जाए। कुछ इस तरीके से ऑप्टिमाइज करना है कि बहुत ज़्यादा आपकी जो है हैवी Multimedia फाइल्स ना हो आपके लैंडिंग पेज पर। लैंडिंग पेज वो होता है जब यूज़र कहीं से बाहर से आपकी वेबसाइट पे आता है, जो जिस पहले पेज पर वो आता है that is called landing page. तो लैंडिंग पेज कभी भी बहुत ज़्यादा हैवी नहीं रखना चाहिए। यूज़र उसके बाद अगर कहीं जा रहा है तो वो आपके आपके एक तरह से कह सकते हैं वेबसाइट से फैमिलियर हो गया तो वो थोड़ा वेट कर सकता है, हो सकता है, बट लैंडिंग पेज जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होना चाहिए। तो आपके पास यहाँ पर लोडिंग टाइम भी जो है वो एक इशू हो सकता है। तीसरा पॉइंट है यहाँ पर कंपेटेबिलिटी का। कंपेटेबिलिटी का जैसे मैंने बताया कि Multimedia फॉर्मेट्स बहुत बहुत सारे हैं, there are unlimited forms of multimedia. तो हो सकता है सभी ब्राउजर्स आपके सभी Multimedia फॉर्मेट्स को सपोर्ट ना करें। कोशिश करते हैं जितने भी डेवलपर्स हैं कि आज की डेट में जितने भी Multimedia फॉर्मेट्स हैं आपके एम पी फोर हुआ, वीडियो का एग्जांपल ले रहा हूं मैं, आपकी ए वी आई फाइल भी वीडियो होती है, एम पी फोर भी होती है और ऐसे बहुत सारे फॉर्मेट्स होते हैं। तो ऐसी एनिमेशंस बनाने के भी बहुत सारे फॉर्मेट्स होते हैं, वो सभी के सभी सपोर्ट करते हैं या नहीं करते हैं डिपेंड करेगा। तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है कि आप कुछ ऐसे Multimedia फॉर्मेट्स को सब यूज करें, अप्लाई करें अपने ब्राउजर्स में, अपनी वेबसाइट्स के अंदर जो आपका ब्राउजर सपोर्ट करता हो। हमारे पास बहुत सारे वेब ब्राउजर्स हैं जहां पर हम वेबसाइट्स को ओपन कर सकते हैं, ऐसी बहुत सारी Multimedia फाइल्स भी हैं, तो हो सकता है कि कुछ आपको सपोर्ट ना मिले, तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पर एक एग्जांपल दिया हुआ है कि एप्पल्स के मोबाइल में या एप्पल जो है वो आपका फ्लैश को सपोर्ट नहीं करता। फ्लैश वैसे भी आउटडेटेड हो गया है और नेक्स्ट ईयर से हो सकता है कि आपकी जो बाकी की जितने भी ब्राउजर्स हैं वो भी धीरे धीरे फ्लैश का सपोर्ट बंद कर देंगे। फ्लैश एक आपका जो है Multimedia फ़ाइल फॉर्मेट है जो एडोबे मैक्रोमीडिया ने स्टार्ट किया था, बाद में एडोबे ने उसको जो है ओवरटेक कर लिया था, बाय कर लिया था। अब उसको फ्लैश ने भी उसका फॉर्मेट चेंज कर दिया है। मेरे नाम ध्यान नहीं है, आप एक बार चेक कर लेना। फ्लैश को जो है किसी दूसरे नाम से उन्होंने लॉन्च किया हुआ है, अपग्रेड कर दिया। तो फ्लैश जो है वो आउटडेटेड हो गया है। यूजली धीरे धीरे सभी ब्राउजर्स जो हैं वो उसको जो है सपोर्ट खत्म कर देंगे। तो ये थोड़ी सा थोड़ा सा पुराना कंटेंट है। हाँ, और भी ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स मिल जाएँगे आपको जहाँ पर आपको जो है कुछ Multimedia फॉर्मेट्स ब्राउजर्स सपोर्ट नहीं करेंगे, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसके अलावा मैंने एक पॉइंट और यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ कि कॉस्ट और टाइम, अगर आप सिंपल वेबसाइट बना रहे हैं जल्दी बन जाएगी, और अगर आप उसमें Multimedia कंटेंट डाल रहे हैं तो हो सकता है अगर आप कोई साउंड फ़ाइल डाल रहे हैं, हो सकता है वो साउंड फ़ाइल आपको जल्दी मिल जाए, फ्री मिल जाए, या आप खुद की बनवाना चाहते हैं तो उसमें टाइम भी लगेगा, कॉस्ट भी लगेगा। ऐसे आप कोई एनिमेशन फ़ाइल लगवाना चाहते हैं तो वो एनिमेशन फ़ाइल आपको बनवानी पड़ेगी, उसमें कॉस्ट भी आएगी और टाइम भी लगेगा। तो ये भी एक फैक्टर आपका हो सकता है, इसको डिसएडवांटेज में ले सकते हैं आप अगर लेना चाहें तो। तो ये आपके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो गए। अब इसके बाद बात करते हैं इसके एक्सरसाइज क्वेश्चंस की। तो यहाँ पर एक्सरसाइज क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है हमारे पास आपका कि आपके Multimedia के जो वेरियस टाइप्स हैं वो क्या-क्या हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, define multimedia and its various types. तो Multimedia की डेफिनेशन बता देंगे that multimedia is a media that uses multiple forms of information content. Information के कंटेंट के तौर पे वो Multimedia मल्टीपल क्या करता है, फॉर्म्स का यूज करता है इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के लिए या आपके उसको स्टोर करने के लिए। तो इसमें हमारे पास टेक्स्ट भी हो सकता है, ऑडियो भी हो सकती है, ग्राफिक्स, एनिमेशन, वीडियो, इंटरेक्टिव, ये सब हो सकते, इंटरेक्टिविटी ये सब हो सकते हैं। टू इन्फॉर्म और एंटरटेन यूजर, यूजर को इन्फॉर्म करने के लिए या आपके एंटरटेन करने के पर्पज से। तो इसके टाइप्स भी इसमें कवर हो गए और आपकी इसकी डेफिनेशन भी हो गई। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास, एडवांटेज और डिसएडवांटेज Multimedia के क्या हैं। इसको आप यहाँ पर इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, डिपेंड करेगा आपके कितने मार्क्स का में पूछता है कि इसमें ग्रेट इमर्शन आपका एडवांटेज हो गया, एनहेंस्ड पेज रैंकिंग हो गया, बेटर ब्रांडिंग हो गया। आप इनको एक्सप्लेन कर सकते हैं अपनी लैंग्वेज में, मैं रिकमेंड करूँगा, इसलिए मैंने यहाँ पर इनको एक्सप्लेन नहीं किया है। डिसएडवांटेज में आपके पास आपका जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है वो आपकी रैंकिंग जो है वो डाउन हो सकती है अगर आपने ठीक से अप्लाई नहीं किया है उसको। लोडिंग टाइम इंक्रीज हो सकता है। Multimedia में आपके जो ब्राउजर्स हैं वो हो सकता है उसको आपकी फाइल टाइप्स को सपोर्ट ना करें अगर आप कोई रेयर फाइल टाइप यूज करते हैं। अदरवाइज मोस्टली सभी ब्राउजर्स जो हैं पॉपुलर जितने भी आपके Multimedia फ़ाइल टाइप्स हैं वो सपोर्ट करते हैं। May increase cost and time, time और कॉस्ट आपका इंक्रीज हो सकता है Multimedia अप्लाई करने से। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, why we need internet browsers and also explain web pages. तो यहाँ पर इंटरनेट ब्राउजर्स की जरूरत क्यों पड़ती है? वी नीड इंटरनेट ब्राउजर और वेब ब्राउजर बोलते हैं इसको, टू ओपन और व्यू Web Pages और वेबसाइट्स। Web Pages या वेबसाइट को ओपन करने के लिए सिंपल है, कोई भी वेबसाइट अगर हमें ओपन करनी है या व्यू करना है तो वेब ब्राउजर का यूज करते हैं।
फिर पूछता है Web Page क्या है, तो हम कह सकते हैं that web page is a document, एक तरह का डॉक्यूमेंट है written in either plain HTML, plain HTML language में लिखा जाता है with some advance web technologies, या उसमें कुछ और एडवांस टेक्नोलॉजीज हो सकती हैं like CSS, JavaScript, PHP, ASP, जैसे बहुत सारी हैं। तो हमारा ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो आपका, आपका, आपका Web Page कहलाता है, जिसे हम वेब ब्राउजर में खोलते हैं। This document contain some information access by the user through web browser, और इसको जो यूजर है वो वेब ब्राउजर के थ्रू एक्सेस करता है। That's it. Question number four, five, four में पूछता है list, list five internet browsers which supports multimedia. तो ऑलमोस्ट आज की डेट में सभी वेब ब्राउजर्स जो हैं वो आपके Multimedia को सपोर्ट करते हैं। Today's almost, uh, all of the browser support multimedia, मैंने मोस्ट लिखा हुआ, ऑलमोस्ट ऑल सभी करते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा एक्सेप्शन है, except some text based web browser. ये चीज आप इंटरनेट पर खुद से सर्च कर सकते हैं कि टेक्स्ट बेस्ड ब्राउजर्स क्या होते हैं। ये स्पेशल तरह के ब्राउजर्स होते हैं, बहुत कम लोग इसको यूज करते हैं। जो आपका टेक्स्ट जिनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, कुछ टेक्स्ट बेस्ड ब्राउजर्स हैं जिसमें सिर्फ टेक्स्ट ही खुलता है, आपकी किसी भी तरह की Multimedia फाइल नहीं ओपन होती या व्यू नहीं होती। तो उनको छोड़ के बाकी सब जो है आपके Multimedia फॉर्मेट्स को सपोर्ट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए गूगल का क्रोम है, मोजिला का फायरफॉक्स है, माइक्रोसॉफ्ट का एज है, एप्पल कंपनी का सफारी है, ऐसे ही ओपेरा कंपनी का ओपेरा वेब ब्राउजर के नाम से ही आता है। तो ये टॉप फाइव मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, आप इनको, ये सभी आपके Multimedia फॉर्मेट्स को सपोर्ट करते हैं। तो इसी तरीके से आपके पास फुल, इसने क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा है एचटीएमएल की और एक्सएमएल की क्या फुल फॉर्म है। तो एचटीएमएल की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जो आपके Web Pages बनाने के काम आता है, एक तरह की मार्कअप लैंग्वेज है ये। और इसी तरीके से एक एक्सएमएल भी मार्कअप लैंग्वेज होती है, इसकी फुल फॉर्म होती है एक्सटेबल, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। ये आपकी इंटरनेट पर डेटा को स्टोर या ट्रांसफर करने के लिए यूज की जाती है एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में। ये ह्यूमन रीडेबल भी होता है, मशीन रीडेबल फॉर्मेट भी होता है। तो ये इस, इस वीडियो के सेशन के अंदर इतना ही। आगे नेक्स्ट सेशन के अंदर हम थोड़े से Multimedia के जो आपके फाइल टाइप्स हैं वो डिस्कस करेंगे, और तो फॉलो करते रहिए और इसको लाइक भी करते रहिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो। Thank you very much for this video. Next video मिलेंगे, बाय बाय।